हाई फ्रेंज मेरा और एक नए वीडियो में आप लोगा स्वागत है तो फ्रेंज आज मैं आप लोग को ऑन्बक्सिंग करके दिखाने वाला हूँ या फिर और कोई दूसरा वाच जो अनलोग डिजिटाल कोई भी वाच होता है तो उसमें आप लोग का 18 mm से लेकर 49 mm का स्ट्रैप यूज होता है तो यह इस ट्रैप को जो स्ट्राप आता है सो क्वालिटी बहुत अच्छा रहता है क्योंकि यह सिलिकॉन स्ट्राप रहता है औ आप लोग का इस ट्रैप का जो स्ट्राप यूज होता है तो इसमें आप लोग को 42 से 49 mm के बीच में कोई भी स्ट्राप यूज हो जागा देखिए कंपनी के तरब से यह वाला स्ट्राप मुझे मिला था लेकिन मैं एक दूसरा स्ट्राप रेड का लगा है देख लिजे यह यह वाला में यूज क्या हूँ और मुझे पर्सनली कम्पनी का जो स्ट्राप रहता है उससे काफी भेतर मुझे यह मार्केट का श्ट्राप देखने मिला है इसका प्राइस 100 रुपी आए अगर आप लोग को यह लग चाहिए तो मुझे मैसेज कर सकते हैं मैं आप लोग व प्रवाइड कर दोंगा और डिलीवी चार्जिस का अला दोंगा तो फ्रेंज देख लिए बस कुछ नहीं करना इसको यूज कैसे करते हैं मैं भी आप लोगों को यह बताने वाला हूं देखें कंपनी के तरफ से जो यह वाला जो मैगनेट आता है इसका पावर थो रहता है त मैगनेट का तो अच्छे से ग्रीप नहीं बनता है लेकिन जो मार्केट में जो मिल रहा है इसमें प्रॉपर मैगनेट दिया गया है और यह जो आप लोगों का जो वाच का बॉड़ी रहता है मैं लिए स्टेनलेस टील या फिर आलूमिनियूम या फिर आयरन का बॉड़ी लग रहता है तो यह मेगनेट इसमें अच्छे से ग्रीप बना लेता है और देखिए काफी वहतर लग रहा है मुझे मैं परसनली इसको यूज भी किया हूं मुझे काफी अच्छा लग रहा है तो अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दिजए क्योंकि मैं डेली रोज मोबैल गेज इस लेटेड वीडियो बनाता रहता हूं तो फ्रेंट्स दूसरा एक श्ट्राप आता है जो आप लोग का आनलोग जो वाच होता है उसमें यूज हो जाएगा देखिए यहला एटीन इम करने के बाद आप अपना वाच में ऐसे लगाईए और पीन को छोड़ दीजिए बस फिटिंग हो गया अराम से तो इसका प्राइस भी अंडेड सो रुप्या होने वाला है तो अगर आप लोग को यहला चाहिए तो मुझे मेसेज कर दीजिए थैंक्यू